Hello viewers, welcome to Learners Region. इस वीडियो में हम बात करेंगे Prime Numbers की। तो सबसे पहले हम देखते हैं Prime Numbers होते क्या हैं। Prime number वो नंबर होते हैं जो खुद से या एक से डिवाइड हों और किसी और नंबर से डिवाइड ना हो। जैसे फर्स्ट फाइव Prime Numbers हम देख सकते हैं टू, थ्री, फाइव, सेवन और इलेवन है। ज़ीरो और वन को Prime number नहीं माना जाता और टू ही एक ऐसा इवन नंबर है जो Prime है। इसके अलावा कोई भी इवन नंबर Prime नहीं होता। हम इस वीडियो में सिर्फ पॉजिटिव Prime Numbers की ही बात करेंगे। Prime number को फाइंड करने का सिंपल लॉजिक ये है कि हम दो से लेकर एन माइनस वन तक हर नंबर से दिए गए नंबर को डिवाइड करें। यदि ये दो से एन माइनस वन तक किसी भी नंबर से डिवाइड हो जाता है तो ये Prime number नहीं होगा, और यदि नहीं होता है तो Prime होगा। यदि हम और डीप में देखें तो हम टू से एन बाई टू तक हर नंबर से दिए गए नंबर को डिवाइड करके भी Prime number का पता लगा सकते हैं। एन बाई टू का लॉजिक ये है कि एन बाई टू एन का लार्जेस्ट फैक्टर होगा और हमें इससे आगे नंबर को डिवाइड करके चेक करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यदि इससे आगे के फैक्टर्स हम एन से डिवाइड करते हैं तो वो फुल्ली डिविजिबल नहीं होंगे। इसे हम एग्जाम्पल से समझते हैं। यदि दिया गया नंबर इलेवन है तो एन बाई टू की वैल्यू फाइव होगी। यदि हम इलेवन को सिक्स, सेवन, एट, नाइन या टेन से डिवाइड करते हैं जो कि एन बाई टू के आगे के फैक्टर्स हैं, तो कभी भी हमें रिमाइंडर ज़ीरो नहीं मिलेगा। यही रीज़न है कि हम नंबर के दूसरे हाफ के फैक्टर्स को अवॉइड करते हैं और लूप को एन बाई टू तक ही चलाते हैं। इससे हमारे प्रोग्राम की इफिशियंसी भी इम्प्रूव होती है, क्योंकि जितने कम नंबर ऑफ इटरेशन होंगे उतना ही प्रोग्राम इफिशियंट होगा। तो चलिए देखते हैं इसका एक प्रोग्राम जिसमें हम ये चेक करने वाले हैं कि दिया गया नंबर Prime है या नहीं। इस प्रोग्राम में हमने तीन वेरिएबल्स डिक्लेयर किए, एन यूजर द्वारा दिए गए नंबर को स्टोर करने के लिए, आई लूप चलाने के लिए और एफ फ्लैग के लिए जिसे ज़ीरो से हमने इनिशियलाइज किया। Prime number को चेक करने के लिए यूजर को मैसेज दिया enter a positive number to check prime, इसे एन में स्टोर किया। अब हमने लूप चलाया two to N by two. Two से लूप इसलिए चलाया क्योंकि ज़ीरो और वन तो Prime number ही नहीं है। इस लूप के द्वारा हम दिए गए नंबर को टू से लेकर एन बाई टू तक सारे फैक्टर से डिवाइड करके देखते हैं। यदि डिवाइड हो जाता है तो नंबर Prime नहीं होगा और अगर डिवाइड नहीं होता तो नंबर Prime होगा। लूप के अंदर हमने Prime number की चेकिंग के लिए लॉजिक लगाया। हमने लिखा if n modulo i equal equal zero, यदि ये कंडीशन ट्रू है तो नंबर Prime नहीं होगा, तो फ्लैग की वैल्यू को वन सेट किया। इसके लिए लिखा हमने f is equal to one और लूप को ब्रेक किया। लूप को ब्रेक इसलिए किया क्योंकि यदि एक फैक्टर भी ऐसा मिलता है तो नंबर Prime नहीं होगा और अब हमें आगे चेकिंग की ज़रूरत नहीं है। अब लूप से बाहर आके सबसे पहले हमने वन की कंडीशन को चेक किया। यदि एन की वैल्यू वन है तो मैसेज दिया one is not prime number. फिर Prime number के लिए फ्लैग की वैल्यू को चेक किया। यदि फ्लैग की वैल्यू ज़ीरो ही रहती है तो नंबर Prime होगा और हमने मैसेज दिया नंबर इज Prime. और यदि वन है तो नंबर prime नहीं होगा। सो हमने मैसेज दिया number is not prime. Program को सेव किया, कंपाइल किया, रन किया, हमें मैसेज मिला enter a positive number to check prime number. हमने दिया वन, तो हमें मैसेज मिला one is not a prime number. Again run किया, इस बार हमने दिया टू, मैसेज मिला two is a prime number. Again run किया, इस बार हमने नंबर दिया थ्री, मैसेज मिला three is a prime number. Again run किया, इस बार हमने दिया फोर, मैसेज मिला four is not a prime number. तो इस तरह से हम किसी भी नंबर को चेक कर सकते हैं कि वो नंबर prime है या नहीं। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, कमेंट्स कर सकते हैं और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। Thanks for watching, till then good bye.